इस वीडियो के माध्यम से आज मेरे साथ एक वाकया हुआ, उसका बखान करेंगे, उसके बारे में हम बताएंगे। ये मेरे साथ तो नहीं हुआ एक्चुअली, वो एक मछली पालक है, बहुत बड़े मछली पालक है, लगभग 25 एकड़ में उनका तालाब है और उन्हीं के साथ ही यह वाकया हुआ। चूँकि मौसम कितना ख़राब है, लगभग पूरे देश में आकाश में बादल छाए हुए हैं, कुछ ही जगह ऐसा है जहाँ पे मानसून नहीं पहुँचा है, बादल छाए हुए हैं, बारिश भी हो रही है, धूप कई दिनों से नहीं निकला है, तो इसी कारण यह समस्या आया है। हम आगे वीडियो में बताते हैं क्या हुआ। आपका स्वागत हम अपने YouTube channel fish farming and seeds पर करते हैं। वाकया एक संजय जी नाम के पेशे से तो जूनियर इंजीनियर हैं आरडब्ल्यूडी में, और इनका 25 एकड़ में लगभग मछली का पालन हो रहा है। इनका नर्सरी तालाब ही लगभग 1 एकड़ का है, सारे पर जाल डलवाए हुए हैं जो आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है, यही उनका नर्सरी तालाब है। बच्चा भी हम ही से मंगवा करके अपने तालाब में डाले थे। वाकया क्या हुआ इसके बारे में हम आपको जानकारी देते हैं और जानकारी के माध्यम से जैसा उनके साथ हुआ है हो सकता है आपके भी तालाब में हो जाए, और न सिर्फ नर्सरी वाले तालाब में हो जाए, कल्चर वाले तालाब में भी इस तरह का प्रॉब्लम हो सकता है। और यह घटना सिर्फ उन्हीं का नहीं है, लगभग एक आध सौ कॉल तो हमको 2-3 दिन में जब से यह बरसात चालू हुआ है कॉल आ ही गया है। इसलिए वीडियो के माध्यम से सारे लोगों को हम अलर्ट करना चाहते हैं। ये आपको वीडियो में दिखाई दे रहा होगा कि सारी मछलियाँ ऊपर आके किस तरह से तैर रही है। यह तैर नहीं रही है, यह खुशी का विषय नहीं है, यह उनको अलर्ट होने का है। और इस तरह का प्रॉब्लम आपके तालाब में भी न आ जाए, आपको भी अलर्ट रहना है। सुबह के टाइम में आपको तालाब पर अवश्य विजिट करना है। बहुत सारा वीडियो हम बनाते हैं इस पॉइंट पर कि तालाब में ऑक्सीजन कम जाए तो आपको क्या करना है, तालाब में अमोनिया बन जाए तो आपको क्या करना है, सारी मछलियाँ नहीं मर जाए इसके लिए आपको क्या करना है। जब आपके पास मेडिसिन होगा तब तो कोई खास समस्या नहीं आएगी। जियोलाइट होना चाहिए आपके तालाब पर, आपके फार्म पर, और ऑक्सीजन टैबलेट जरूर होना चाहिए जो वीडियो में दिखाई दे रहा है। ये जो मछलियाँ आ रही है आकाश में जब बादल लग जाते हैं, सूरज 2 दिन 3 दिन 4 दिन तक नहीं निकलता है, सूरज का प्रकाश आपके तालाब में नहीं लग पाता है, जिसका नतीजा होता है थोड़ा भी ऑक्सीजन का कमी होता है और सारी मछलियाँ ऊपर आ जाती है। ऑलरेडी आपको पता होगा हर तालाब में अमोनिया तो नीचे बैठा हुआ रहता है और धूप नहीं लगता है। जब जब धूप लगना लगते रहता है तालाब में तो अमोनिया शांत रहती है। जैसे ही धूप लगना बंद हो जाता है अमोनिया भी जोर लगा देता है। जैसे ही अमोनिया का जोर लगाती है तालाब में ऑक्सीजन क्रैश होता है और सारी मछलियाँ ऑक्सीजन नहीं मिल पाता है मछलियों को, ऊपर आ जाती है ऑक्सीजन की तलाश में। ऐसा अगर आप निगलेक्ट करिएगा तो सारी मछलियाँ मर भी जा सकती है। तो आपको क्या करना चाहिए, अपने फार्म पर जियोलाइट अवश्य रखना चाहिए, ऑक्सीजन टैबलेट अवश्य रखना चाहिए। अगर आपके फार्म पर जियोलाइट नहीं है, ऑक्सीजन टैबलेट नहीं है, फिर क्या करना चाहिए आपको? तत्काल उपाय जो है उसके बारे में हम थोड़ा सा चर्चा करते हैं इस वीडियो के माध्यम से।
जैसे ही आपको पता चले आपके तालाब में ऑक्सीजन का कमी हो गया है, आपको अलर्ट होना है और एक, दो, तीन, चार जिनका जितना बड़ा तालाब है आदमी को प्रवेश करा दीजिए। तालाब में दो, तीन, चार आदमी को प्रवेश करा दीजिए। पानी को खूब हिलाने के लिए बोलिए। तैरने वाला आदमी है तो उसको तालाब में तैरने के लिए कहिए। ऊपर का ऑक्सीजन नीचे जाएगा, पानी में जब वाइब्रेशन होगा, कंपन होगा, ऊपर वाला ऑक्सीजन पानी के अंदर जाएगा, मछली उसको सांस लेगी। दूसरा उपाय क्या करना है, पानी को आप डलवाना है। पानी पानी उसी तालाब का पानी अगर आप उसी तालाब में डालेंगे पंपिंग सेट के माध्यम से तो ऑक्सीजन का लेवल बढ़ेगा। लेकिन ये सब दोस्तों टेम्परेरी व्यवस्था है, कुछ समय के लिए, घंटे, दो घंटे, चार घंटे के लिए तो आराम हो जाएगा, मछलियाँ आपकी नीचे चली जाएगी। लेकिन रात के समय जब आप सो जाएंगे, हो सकता है उस समय आप देखने के लिए तालाब पर अवेलेबल नहीं होंगे और रात में भी पता ही है सूरज का रोशनी नहीं लगता है तालाब में, तो हो सकता है कि सारी मछली फिर से ऊपर आ जाए, ऑक्सीजन उसे नहीं मिले और आपकी मछलियाँ सारी की सारी तालाब में मर जाए। आपको कल होकर के सुबह में पता चलेगा, आपको लगेगा कि शायद किसी ने हमारे तालाब में द्वेष बस जहर डाल दिया है। ऐसा जहर लोग डालता नहीं है। अमूमन हम लोगों को लगता है कि शायद जहर डाल दिया है, जिनको पता नहीं है कि मछली क्यों मर गई। ये ऑक्सीजन के अभाव में सारी मछलियाँ मर जाती है। तो आपको हर समय अलर्ट रहना चाहिए। हम अक्सर हाँ जो भी वीडियो डालते हैं उसमें ऑक्सीजन शॉर्टेज का हम जिक्र कर देते हैं, क्योंकि अभी जो समय चल रहा है, आकाश में बादल है, बरसात शुरू हुआ है, पूरे बरसात में आपको अलर्ट है। हम ऐसे भी बताते हैं, बरसात में मछलियों का ग्रोथ तो ठीक ठाक होता है जब पानी पड़ते रहता है, लेकिन ऑक्सीजन का भी समस्या हो जाता है, मछली आपकी स्ट्रेस में चली जाती है। तो हम बताना चाहेंगे, जो स्क्रीन पर नंबर दिखाई दे रहा है, मेरा नाम बबलू सिंह, बिहार हाजीपुर के रहने वाले हैं। दिए हुए नंबर पे आप कॉल करके जियो लाइट मंगाएंगे हमसे, ऑक्सीजन टैबलेट मंगाएंगे। अपने फार्म पर कम से कम 10 केजी, 20 केजी, जिनका जितना बड़ा तालाब है, एक के जी ऑक्सीजन टैबलेट एक एकड़ में प्रयोग करना है, 10 के जी जियोलाइट आपको एक एकड़ में प्रयोग करना है। जिनका जितना बड़ा, किन्हीं के पास 10 एकड़ का तालाब है तो वे 50 के जी जियोलाइट मंगवा करके रख लें और 5 के जी ऑक्सीजन टैबलेट मंगवा करके ज़रूर रख लें। जिनका एक एकड़ का है वे 10 के जी मंगवा करके रख लें, एक के जी ऑक्सीजन टैबलेट मंगवा करके रख लें। न ऐसा नहीं हो कि आपके, आपको ऑक्सीजन के अभाव में सारी मछलियाँ मर जाए। आप दवा खोजते रहें, ढूंढते रहें, आप हमसे संपर्क करते हैं तो हम भेजते हैं कुरियर के माध्यम से, तो 4 से 5 दिन टाइम लग जाता है, तो हम तत्काल भेज भी नहीं सकते हैं। ये आदमी जिसके बारे में हम बता रहे थे, इनका दूर हम जहाँ पर रहते हैं, जहाँ मेरा फार्म है, जहाँ पर हमारा मेडिकल स्टोर है, वहाँ से 40 किलोमीटर दूर था। ये भेजे दो आदमी को मोटरसाइकिल से और हमारे यहाँ से लेकर के गए, अपने तालाब में डलवाए, तब जा कर के इनका मछली शांत हुआ। तो आप अपने मछलियों की सुरक्षा के लिए जियोलाइट और ऑक्सीजन टैबलेट ज़रूर रखिए। मछली का बच्चा मंगवाना होगा तो दिए हुए नंबर पे आप कॉल करिएगा। जेके फिश फीड का डीलरशिप चाहिए होगा बिहार में, यूपी में कहीं से भी, तो दिए हुए नंबर पर कॉल करिएगा, हम आपको डीलरशिप प्रदान करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।